हेलो friend, welcome back to my cooking channel. तो फ्रेंड आज मैं लेकर आई हूँ साबूदाना की पराठा और एकदम नरम मुलायम बनती है फ्रेंड। तभी नवरात्रि भी चल रहा है तो आप फास्टिंग में भी खा सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। तो ये स्पेशली मैं व्रत के लिए लेकर के आई हूँ फ्रेंड, बहुत ही नरम मुलायम बनती है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बाउल ले ली हूँ, जिससे मैं आधा बाउल ले ली हूँ साबूदाना। तो मैं आपको इसलिए मेजरी करके दिखा रही हूँ कि बाकी भी सामान हम इसी से मेजरी करेंगे। अब हम एक कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें हम डाल देंगे और इसको हमें अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है। तो आपको मीडियम फ्लेम पे ही रोस्ट करना है फ्रेंड। रोस्ट हम इसलिए करते हैं ताकि इसको जब हम पाउडर बनाएं तो अच्छी तरह से पाउडर बन जाए। तो आपको ज़्यादा नहीं रोस्ट करना है, बस हल्का सा आपको रोस्ट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से इसको मैं रोस्ट कर ली हूँ और उसके बाद मैं थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ दूंगी ठंडा होने के लिए। जब इसको ठंडा अच्छी तरह से हो जाए तभी आप इसको पीसिएगा, गरम गरम में नहीं पीसिएगा। इसको मैं अच्छी तरह से पहले तो ठंडा कर ली थी, थोड़ी देर के लिए मैं छोड़ दी थी इसी तरह से खुले कढ़ाई में और पाँच से सात मिनट में अपने आप ठंडा हो गया था। उसके बाद हम इसको पीस लेंगे। तो एक दो बार आप बीच में देख लीजिएगा, अगर थोड़ा मोटा लग रहा है तो चम्मच से आप चला लीजिएगा, उसके बाद आप पीस लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही फाइन पाउडर बन गया है। अब हम एक छन्नी लगाएंगे और इसको हम छान लेंगे, क्योंकि थोड़ा बहुत मोटा जो रह जाएगा ना वो छना जाएगा, तो इसलिए हम छान लेते हैं। तो यहाँ पर मैं देखिए इस तरह से छान ली हूँ, थोड़ा बहुत है एक्स्ट्रा मोटा तो वो निकल गया है, तो इसको हम साइड में रख देते हैं। और आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए। आपको लाइक करने में एक सेकेंड भी नहीं लगता है, वीडियो बनाने में काफ़ी टाइम लग जाती है। तो प्लीज़ आपसे आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं सूखा आटा डस्ट के लिए ले रही हूँ, जब हम पतनौल के यूज करेंगे तो इसी से हम यूज करेंगे। यहाँ पर दो आलू में बॉयल कर ली थी, तो इसको हम छील लेंगे और छोटे वाले मैं ग्रेटर से यहाँ पर ग्रेट कर लूँगी। अच्छी तरह से आलू को आपको ग्रेट कर लेना है। यहाँ पर एक छोटा टुकड़ा मैं अदरक भी ले ली हूँ, छील ली थी, उसको भी हम इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे इसी के साथ। अब हम आलू को भी नाप करेंगे, क्योंकि हम साबूदाना नाप किए थे ना, तो उसी कटोरी से मैं यहाँ पर मेजरी कर लेंगे। तो आधा कटोरी हमारा साबूदाना था और आधा कटोरी में यहाँ पर आलू बॉयल किया हुआ जो ग्रेट किया था उसको मैं ले लेती हूँ, तो उसी से मैं नाप करूँ। तो आधा कटोरी से थोड़ा ज़्यादा ही मैं साबूदाना ली थी, तो थोड़ा बहुत जो निकला है तो आधा कटोरी होगा। और साथ में मैं ग्रेट किया हुआ अदरक डाल दूँगी, एक छोटा चम्मच में जीरा पाउडर डाल रही हूँ और चार से पाँच दाना मैं काली मिर्च को इस तरह से दरदरा कूट ली थी खलौटा में, उसको भी डाल दूंगी। टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना तीखा खाना पसंद करते हैं हरी मिर्च डाल दीजिए। ऐसे भी पर्व त्यौहार में लोग का थोड़ा चटपटा तीखा खाने का मन करता है। और आप इसमें ढेर सारा धनिया पत्ता डाल दीजिए, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट बढ़ जाता है। टेस्ट के अनुसार आप सेंधा नमक डाल दीजिए, रॉक सॉल्ट जो आप त्यौहार में खाते हैं। बहुत लोग नौ दिन का फास्ट रखते हैं फ्रेंड, तो उसमें एक बार नमक खाते हैं, तो ये मैं उसी उन्हीं लोग के लिए रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो नहीं खाते हैं, जो फल फ्रूट पर रहते हैं उनके लिए नहीं है, जो एक बार खाते हैं उन्हीं के लिए है।
यहाँ पर मैं आधा बाउल पानी भी डाली हूँ। पहले तो मैं आलू के साथ ही इसको गूंद ली हूँ क्योंकि आलू में मॉइस्चर रहता है। उसके बाद मैं आधा बाउल और इसमें आधा कटोरी पानी डाल करके गूंद ली हूँ। तो टोटल आधा कटोरी पानी भी इसमें लग गया था। इसको हम 10 मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे। तो आधा कटोरी आप ध्यान रखिएगा साबूदाना, आधा कटोरी आलू बॉयल किया हुआ, ग्रेटर किया हुआ, और आधा कटोरी इसमें पानी लग गया है। एक चम्मच मैं इसमें घी डाली हूँ। अच्छी तरह से हमें हाथ से मसल लेना है। दस मिनट के बाद ही आप मसलिएगा, थोड़ा सा रेस्ट जरूर इसको करने के छोड़ दीजिएगा। अब हम जितना रोटी के लिए लोई लेते हैं उससे थोड़ा डबल हमें ले लेना है और इसको हमें इस तरह से गोल हाथ में घुमा लेना है। थोड़ा सा चपटा करिएगा और थोड़ा सा पतनौल के लिए जो आटा रखी थी उसको डाल दीजिएगा। तो आपके पास कुटू का आटा है या राजगिरा का आटा है तो वो भी आप डाल सकते हैं। जो व्रत में खाई जाती है वो आटा आप डाल सकते हैं। वो भी नहीं है तो आप घी डाल दीजिए, घी लगा करके आप बेल लीजिए। और ये रोटी बेलने में फ्रेंड थोड़ा सा ना खुरदरा सा लगता है साइड साइड से, तो अगर आपको बिल्कुल चिकना चाहिए तो आप किसी भी ढक्कन या प्लेट से इस तरह से आप कट करके बना सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से बिना कट के भी बना सकते हैं। तो एक मैं बस आपको दिखाने के लिए इस तरह से कट करके दिखाई, उसको हम डाल दिए तवा पर। बाकी में मैं इसी तरह से बेल लूँगी, बाकी मैं नहीं कट करूँगी। थोड़ा सा खुरदरा सा है बट कोई नहीं, ज़्यादा नहीं लग रहा है। अब इसको हम पलट लेते हैं। तो आपको लो फ्लेम पे ही इसको सेकना है, धीरे धीरे सेकेगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और उसके बाद हम इसमें घी लगा लेंगे क्योंकि पर्व त्यौहार में घी ही खाया जाता है, रिफाइंड ऑयल वगैरह नहीं हम लोग खाते हैं। तो यहाँ पर दोनों साइड से मैं घी लगा ली हूँ और घी लगाते टाइम थोड़ा सा फ्लेम को मैं हाई कर दी थी। उसके बाद इस तरह से मैं सेक लूँगी दोनों साइड से। तो यहाँ पर देखिए बहुत अच्छी तरह से एक पराठा हमारा बन गया है साबूदाना और आलू का। और दूसरा मैं जब बेली थी तो इसको मैं कटिंग नहीं करी थी, डायरेक्ट इसी तरह से बेल करके मैं तवा पर डाल दी हूँ। और इसको भी मैं इसी तरह से दबा करके और घी लगा करके सेक लूँगी। तो इसी तरह से सारा पराठा हमें बना करके तैयार कर लेना है फ्रेंड। और बहुत ही मुलायम, बहुत ही सॉफ्ट पराठा बन करके तैयार होती है। मैं यहाँ पर हरे धनिया पुदीने के चटनी के साथ सर्व की हूँ और दही के साथ सर्व की हूँ। ये मैं चटनी त्यौहार वाला ही बनाई थी फ्रेंड, रॉक सॉल्ट वगैरह डाल करके। तो आप इस तरह से खा सकते हैं, बट मुझे दही के साथ काफ़ी अच्छा लगा था ये पराठा। I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अच्छी।